ख़बर नामा के प्रायोजक हैं रिजन्सी पब्लिक स्कूल, स्टेशन रोट सीतापूर, कैंब्रिज इंटरनेशनल एडुकेशन सीता ग्रुपाफ एडुकेशन ने फिर रच दिया इतिहास यूपी बोर्ड हाई स्कूल परिक्षा फल में प्राची निगम, इंटरिमेडियेट परिक्षा फल में सुभम वर्मा ने किया यूपी टॉप यूपी की टॉप टैन लिस्ट में हाई स्कूल वा इंटरिमेडियेट के 19 और यूपी की टॉप 20 में 47 मेधावियों ने जगहे बना कर रच दिया इतिहास गत्वर साइ स्कूल में प्रियांसी सोनी ने किया था यूपी टॉप अपने बच्चों के जुवल भविश्ची के लिए सीता गुरूप आप एजूकेशन महमुदाबाद की यूपी बोर्ड की शाखा और सीबी एसी बोर्ड इंग्लिस मेडियम ब्रांच में आज ही कराए प्रवेश फिर बात करेंगे सीतापूर में गर्मी का सितम जिला अस्पताल में बेट पड़ गए खब और खबर नामे के अंत में बात करेंगे नियम विरुज चलने वाले इड भटो पर चलेगा सीबी आई कोर्ट में मुकदमा लेकिन पहले नजर सुर्खियों पर सीतापूर की ग्राम सबाओं में सूखे पड़े तालाग प्यास से बेहाल भटेखरे बेजुबान सीतापूर में अंतर रास्टिये योग दिवस की तैयारियां तेज सीतापूर में दे दिया हर घर जल से नल तोटियों से नहीं निकल रहा जल सीतापूर में पत्नी और साली के साथ रील बनाना पड़ा भारी बाल-बाल बची जान लखीमपूर में मत गड़ना की तैयारियां पूरी एजन्टों को लेकर दिये गए निरदेश लखीमपुर में डियम और एस्पी ने जाना जिला जेल का हाल सात्वे चरण के मद्दान में भी शिकायतों की भरमार बीशर गर्मी से तपरे यूपी में एक से दो जून के बीच हो सकती है बारिश खबरों की शुरुआत हम सीतापुर जिले की खबरों से करेंगे यूपी माध्यमिक सिचक संकी सीतापुर जिला इकाय द्वारा जिला अधिकारी को पत्र भेजा गया है इस तीन सूत्रिय पत्र में आउकास के दिनों में काम करने के बदले EL दिये जाने निर्वाचन कार में दाइत्तु निर्वहन पारिश्रमिक का बुकतान किये जाने और मतदान कारियों के रूप में तैनाक मतदान कार्मिकों के संपूर पारिश्रमिक का बुकतान कराय जाने की मांग की गई है सीतापुर में मचरेटा बलाक के कंदुवा पूर में सडकों की खराब हालत से ग्रामिडों में नाराजगी है ग्रामिडों के मताबिक गाउं में बनी नालिया तूट चुकी है जिसके चलते नालियों का पानी सडकों पर भरता रहता है उनका आरोपे की ब्रधान माधवी शुकला से कई बार इसे सही कराने के लिए अन्रोथ किया गया लेकिन उनके दोरा कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है सीतापूर में चार लोगसभा छेत्रों के लिए नौ विधान सभाओं में पड़े मतों की मतगर्ना को लेकर तैयारियां तेज हो गई है इस भी जनपदी निर्वाचन अधिकारी अनुस सिंग ने मतगर्ना एजेंटों को लेकर महात्वपूर निर्देश जारी किये है इसके अनुसार मतगर्ना में दूसरे विधान सभाओं छेत्रों के निवासी काउंटिंग एजेंट नहीं बन सकेगे जो ब्यक्त जिस विधान सभाओं छेत्र का निवासी है वही विधान सभाओं छेत्र का मतगर्ना एजेंट बन सकेगा इसी के साथ मतगर्ना एजेंटों का पुलिस वेरिफिकेशन भी जरूरी होगा इसके लिए प्रत्यासी अपनी गढ़ना एजेंटों की जो सूची देंगे उसका पुलिस से सत्यापन कराया जाएगा अगर कोई एजेंट संदिग्ध पायाक जाएगा तो गढ़ना एजेंट नहीं बन सकेगा यूपी के दूसरे जिलों की तरह सीतापुर में गर्मी से प्रभावित मरीजों की संख्या काफी तेजी से बढ़ रही है जिला अस्पताल में हीट शॉक के मरीजों की संख्या इतनी अधिक हो रही कि एमेरजनसी में बेड कम पर रहे हैं गर्मी से प्रभावित मरीजों को बहतर इलाज के लिए अलग से अलग कोल्ड वार्ड बनाया गया है CMS डॉक्टर इंदर सिंग के मुताबिक पहले चार बेट के इस वार्ड की आवशक्ता देखते हुए 20 बेट का कर दिया गया है सीतापुर के सीपतपुर परुश्राम पुरुबा में धार्मिक आयजन किया जारा श्रीमत भागवत कत्था का या कारिक्रम दो जून से शुरू होगा या कारिकरम श्रीकेशन यादो नैपाल यादो और डॉक्टर अंबर प्रिशाद यादो दोरा आयजित किया जाएगा आयजित की और से बताया गया है कि कथा वाचक के रूप में हास सिकवी हेमराज यादो को आमंतरित किया गया है प्रते एक दिन दो पैर दो बज़े से शाम पांच बज़े तक और फिर रात आठ बज़े से कथा की अमरत वरसा की जाएगी उन्होंने बताया कि पूरा हुट और भंडारे के साथ 6 जून को कथा का समापन हो जाएगा आस्मान से बरस रही आख के 20 सीतापूर जिले में बिजली की डिमांड ने भी रिकार्ड बना दिया है 30 माई को जिले में बिजली की डिमांड 406 MVA के रिकार्ड इस्तर पर पहुँच गी हालाके 31 माई को बिजली की डिमांड में कुछ कमी आई अब वो अगटकर 383 MVA रह गई है लेकिन इसकी वज़ए 30 माई की शाम आई आंधी में तारों और खंबों के तूटने से कई फीडरों का ब्रेकडाउन में चले जाना रहा हुसेन गंज इस्तिद 220 केवी पारेसर केंदर के उपखंड अधिकारी अमित पाशवान के मताबिक अभी गर्मी का प्रकोब जारी है लिहाजा बिजली की डिमांड इसी तरह उस्च अस्तर को छूती रहेगी इसमें कमी तभी आएगी जब मौसम में कुछ सुधार होगा बिशर गर्मी इंसानों के साथ बेजुमान पशपच्छियों के लिए भी कहर बनी हुई है सीतापुर के ग्रामीर इलाकों में पश्चों के जुन्ड पानी की तलास में यहां से वहां भटकते देखे जा रहे है 1588 ग्राम सभाव वाले सीतापुर जनपत के लगबग सभी ग्राम सभाओं के तालाब सूखे पड़े है तलाबों से उर्ती धूल जिम्मेदारों की अंदेखी का हाल बया करती है हालाकि जिले के सीडियो निधी बंसल ने तलाबों को भराने के लिए निर्देश जारी कर दिया है जिला पंचायत राज अधिकारी मनोच कुमार ने बताया कि सीडियो की और से सभी वीडियो को अपने अपने छेत की ग्राम सभाओं में कम से कम एक एक तालाब में पानी भराने के निर्देश दिये गए है ताकि गर्मी में भटेकते बेजुवान जानवर अपनी प्यास बुझा सके बीशर गर्मी में पानी सबसे बड़ी जरूरत बना हुआ है ऐसे में अगर पानी की आपूर्थ ठप हो जाये तो जो हंगामा होगा उसकी सिर्फ कल्पना की जा सकती है कुछ ऐसा ही लहरपूर नगर पाली काम में हुआ यहां के बहलोल पूर इस्तित बड़ी वाली पानी की टंकी का वाल अचानक खराब हो गया इसका कारण उस छित की जल आपूर्त बाधित हुई इसकी जानकारी मिलते ही खुद चेर्मेन हाजी जावेद आहमद ने मोर्चा समाला और पानी की टंकी पर पहुँच कर जल कल कर्मियों को जल्द वाल सही करने के लिए निर्देसित किया इस दोरान समीर राइन, गुड़ू, आशीश पांडे, बल्लू, अंसारी, सज्जाद मंसूरी और रशफाग गौरी मौजूद रहे सीतापूर में 21 जून के अंतर रास्टिय ये उग दिवस की तैयारिया थेज हो गई है इसी कड़ी में भारत स्वाभिमान न्यास दोरा एक जून से 25 दिवसिय योग सिचक प्रसिचर कारिक्रम शुरू किया गया सहर के महावीर उद्ध्यान में आजित हो रहे इस कारिक्रम को लेकर भारत स्वाभिमान न्यास के जिला सयोजग नीरज वर्मा ने बताया कि यह प्रसिचर प्राप्त करने के इच्छुक अभ्यर्ती 10 जून तक अपना पंजी करण करा सकते हैं पहले दिन के प्रसिचर में ओंकार नातिरपाथी, लच्मर प्रसाद का श्यप, हरितवार लाल, कुलदीप, चौरसिया, जैप्रकाश वर्मा, बिमल पांडे, मुके स्तिरवेदी, संतोश अग्रवा, संदीब वैस, शुभी मिस्रा, सरिता तिवारी, लच्मी देवी, रव इकाई के पदाधिकारियों ने जोरदार स्वागत किया, इस मौके पर जैसियाई एलीट और एलपिस ग्लोबल स्कूल के सयोग से बिस्वा को यातायात नियंतरण के लिए बैरिकेट भेट किया गया, इसके बाद गुर्माला सेवा संस्थान में बच्चों को फूड पैके अभार प्रदेशन आयुष नाच सिंग ने किया, इस दोरान बिस्वा जेसियाई अध्यच अजीश श्युवास्तो, पल्लवी सिंग, पसुंदरा सिंग, कनिश्क बरनवाल, उमंग राजवनसी, मुदिच सिंगल, वांचिस शर्मा, वैभव अगरवाल, तुलसी राजवन गुंजन अगरवाल और नमन अगरवाल मौजूद रहे, सीतापूर के संकट मोचन बड़ा हन्मान मंदिर पर संकट मोचन मंदिर समित द्वारा भंडारे का आयोजन किया गया, खास बात रही कि मंदिर समित द्वारा पूरे जेट महीने में सर्वत का प्रशाद बितरन किय और महीने की चारो मंगलवार चारो शनिवार को बंडारे का प्रशाद वितरन होगा, इस बंडारे में मुख के पुजारी रमाकांत पांडे के साथ समित अध्यच उमेश अगरवाल, आसिश गुपता, पवन अगरवाल, महेश गुपता, मुकेश चौधरी, पुनीत अगर घरों में कनेक्शन नेकर पानी की सप्लाई भी शुरू कर दी गई, करीब एक महीना पहले अचानक टोटियों से पानी निकलना बंद हो गया, ग्रामिनों ने टंकी पर तैनात रगनात नामक कर्मचारी से बात की, तो उसने अपने को चौकीदार बताते हुए, शिकायक सुबे टंकी पर पहुचे तो वहाँ पर ताला लगा मिला, ग्रामिनों ने बताया, टंकी से छोड़े के पानी का फोर्स इतना कम होता है कि घरों में नहीं पहुचता, जबकि उन लोगों से पानी का पैसा भी लिया जाता है, फिर भी वह लोग भीजर गर्वी में परिशा कुछ लोगों पर तो रील बनाने का नशा इसकदर होता है कि उनकी जान जोखिम में पढ़ जाती है, ऐसा ही मामला सीतापुर के तालगाओं को तौली छेतर से आया है, लहरपुर के महला बनायू टोला निवासी इर्फान अपनी पत्नी और साली के साथ कार पर सवार होकर शाजदा साहयक नहर की कामन पट्री पर तैर रहे थे, इस दोरान उसके मन में रील बनाने की इच्छा ने जोर मरा, इस पर उन्होंने न्यामूपुर के नहर पुल के पास रील बनाना शुरू किया, तब ही अचानक उनकी कार बेकाबू होकर नहर में जाकिरी, कनीमत रही क की मौजूदा समय नहर में पानी नहीं है, वरना तीनों की जान भी जा सकती थी। उन्होंने बताया, भीचर गर्मी वा तेज धूप को देखते वे या भंडारा पंदरा दिनों तक अनवरत जारी रहेगा, हर दिन बदल बदल कर गोवंज को खीरा, ककडी, तर्बूजा, खर्बूजा, तो रही लौकी आत का भंडारा खिलाया जाएगा। सीतापूर में गोव सेवा का और एक अनकर्णिय उधारन सामने आया है। सीतापूर में 20 कुइंटल, दगना मोव में 17 कुइंटल और गोहलारी में 6 कुइंटल तर्बूज और खर्बूजा गोवन्स को खिलाया गया। अब एक सोक समाचार सीतापूर के गोंदला मोव बलाग की अल्ली पूर ग्राम पंचायत के पूर प्रधान असोक सिंका अचानक निधन हो गया। शुकरवार को दो पहर में खेतों की सिचाई करके घर वापस पहुंचने पर उनकी तबियत अचानक काफी बिगड़ गई। जिसके बाद उन्हें सिदौली के एक निजी अस्पताल ले जाया गया जहां पर डॉक्टरों ने उन्हें मृत गोशित किया। और अब खबरे लखीमपूर जिले से। यारो तथा प्रित्यासी और उनके एजंट मौजूद रहे। डियम ने बताया राज़ापूर मंडी इस्तित मदगर्ना इस्तल पर मदगर्ना चार्ज उनको सुबह आठ बजे से शुरू हो जाएगी। वक्तों चला है एक छोटे से ब्रेक का आप देखते रहे है खबर नामा। रिफाइंड ओल और प्रोसेस जैसे अनहल्दी ओल्स ने तो जैसे पूरे मार्केट पर कबजा ही कर लिया है। मगर अब आप इसकी चिंता ना करें। क्योंकि आ गया है वंश कोलू का प्योर सरसो कच्ची घानी ओल। लकड़े कोलू मेथर से तयार ये है नाच्रल और हेल्दी भी। वंश कोलू प्योर सरसो कच्ची घानी ओल के साथ। वंश कोलू तेल सही मिलेगा यहीं। क्यूंदी मिलेगा ना yीडम-फ्यों मिलेगा भी। झाल प्रमुकरूब से मतगर्ना एजेंटों की भूमिका को लेकर आयोजीत इस बैठेंग में बताया गया कि गर्णा एजेंट अपनी विधान सभा में निर्धारिट टेबल पर ही रह सकेंगे उन्हें इधर उधर जाने की अनुमत नहीं होगी कोई भी एजेंट मोबाइल, स्पाइप, पैन, कैमरा अत्वा आनने कोई एलेक्ट्रोनिक डिवाइस, जोलन्स शील पदार्थ, लाइटर, बीडी, शिग्रेट, गुटका, पान, मसाला, पानी की बोतल आधी को लेकर मतगर् एजेंटों को जो पास दिया जाएगा, वहां इस तरह लगाया जाएगा कि दूर से ही दिखाई दे, एजेंटों को पढ़नाम नोट करने के लिए सिप्पेन और कॉगस ले जाने की अनुमत होगी लखीमपूर में आवकास प्राप्त करने वाले तीन पुलिस कर्मियों के सम्मान में विदाई समारो आउजित किया गया पुलिस कार्याले में आउजित कारीक्रम के दौरान एस पी गड़ेश प्रिशाशाहाने सेवा निवरित हो रहे S.I. रवीज प्रिकास सिंग और महेंद राम तथा आरची आर मोरर मुहम्मद अनीस का मालिया अरपड़कर अंगवस्त भेट किया इस मौके पर S.P. ने तीन पुलिस कर्मियों के सेवा काल की सरहना की लखिमपुर में डियम महेंद भादू सिंग और S.P. गड़ेश पिशार शाहा ने जिला कारागार का मा सिंग निरिचर किया इस दोनां जेल अधिकारियों को विमार बंदियों के इलाज में लापरवाही ना बरत ने ब्रद मैला पुरुस बंदियों और बच्चों पर विशेज ध्यान दिये जाने तथा बंदियों को शासन के मंसा अनुरूप सुविधाय उपलद कराने के निर्देश दिये गए इस दोरान उन्होंने का कि बजरंग दल कारिकरता बंगला देशी घुसपैटियों की लिस्ट बनाते रहे एक ना एक दिन उन्हें वापस जाना होगा बैठा को प्रांथ संयुजक महस्तिवारी ने ही संबोधित किया इस दोरान आचारे संजय मिश्रा, आदित तिरपाठी, पूरण सिंग, प्रदीप मिश्रा, अनुस सिंग भदोरिया और आनंद दिछित माजूद रहे लखीमपुर के दोररा कस्वे में मीडिया कारियाले कर्शु बारम किया गया इस दोरान दोररा एसडियम राजेश कुमार, वन रेंजन रिपेंध चतुरवेदी, तहसिलदार आदित विशाल, कस्वा चौकी प्रभारी राम जी तियादो, कफारा चौकी प्रभारी अजय सिंग, SBI प्रबंधक S.P. सिंग, दोररा चेर्मेन नफीस कान, पूर्ब चेर गर्मान मौजूद रहे। कविज्यान प्रकास आकुल के काब विपार्ट से बैठक का समापन किया गया, बैठक का संचालन समित सदसे, डॉक्टर अंजनी पांडे ने किया। इसायोजन में इंडियन बैंक के मुख्य प्रबंधक, अब सेक पटेल तथा PNB की वरिस्ट प्रबंधक, राजभासा अमरता गुपता का विसेश योगदान रहा। और अब खबरे उत्तर प्रदेश से, यूपी में सात्वे चरण की 13 लोग सबा सीटों पर पांच बजे तक मतदान के आक्रे प्राप्त हो गए, इनके मुताबिक सरवाधिक मतदान महराज गंज में हुआ है, यहां कुल 58.66 प्रिस्ट मतदाताओं ने अपने मता अधिकार क सबसे कम मतदान बलिया में हुआ जहां का प्रितिशत 40.54 रहा है, वानरसी में 54.58 मतदान हुआ है, मिझापूर में 75.83 प्रिस्ट राबड सगंज में 54.25 प्रिस्ट चनदौली में 58.19 प्रिस्ट गाजीपूर में 53.53 सलेमपूर में 50.602 में 52 असमलो तिरपन प्रिस्ट मद्दान हुआ है, हलाकि अभी यह आकड़ा अंतिम नहीं है, चुनाओ आयोग अंतिम आकड़े देर रात तक जारी करेगा, जिसके बाद यह प्रिस्ट थोड़ा घट बढ़ सकता है यूपी में साथवे चरण की सभी 13 लोगसबा सीटों पर साम पांच बज़े तक मद्दान के आकड़ों ने पच विपच सभी को हैरत में डाल दिया तमाम वी आईपी मुकाबलों के बावजूद एक बार फिर मतदाता बढ़ चड़कर मद्दान करने में पिछड़ गये हलाकि सभी दलों ने अपनी और से मतदान प्रिस्द बढ़ाने की तमाम कोशिशे की लेकिन इसे वोटरों की बेरुखी कहे या फिर भारी गर्मी का असर कि इन 13 सीटों पर सरवाधिक मतदान महराज गन सीट पर हुआ जबकि सबसे कम मतदान हाई प्रोफाइल कही जाने वाली बल्या सीट पर हुआ यहाँ पर पूर पीम चलशेखर के बेटे नीरस शेखर का मुकाबला सपा के सनातन पांडे से है इसी तरह का हाल गोरच पीठ की परतिस्था से जुड़ी गोरख पूर सीट का रहा जहाँ पर केवल 53.13 प्रिस्थ वोट पड़े सबसे ज़्यदा चौकाने वाला मतदान प्रिस्थ वारा रसी करह पीम नरेंद्र मोदी के तीसरी बार मैदान में होने के कारण इस सीट पर भारी मतदान होने का अनुमान था लेकिन साम पांच बजे तक के आंकड़े बताते हैं कि सिर्फ 54.18 प्रिस्थ वोटर पोलिंग तक पहुँचे कुछ इसी तरह का हाल मिर्जापूर सीट का है जहां से अपना दलकी अनुप्रिया पटेल का मुकाबला सपा के रमेश बिंद और बसपा के मनीस्तिर पाठी से है इस सीट पर केवल 55.183 प्रिस्थ मदाता ही घर से निकले सातवे चरण के मदान में शिकायतों की भरमार रही कहीं प्रिशासन ने मदान कर्मियों पर भाजपा के पच्च में काम करने के आरोप लगे तो कहीं इवियम में गड़वडी की बाते भी सामने आती रही शिकायतों की लंबी सूची में दो शिकायत सुर्ख्यां बनी वारा नसी सीट पर प्रियम नरेंदर मोदी का मुकाबला कॉंग्रेस के यूपी अधच अजयराय से है सन्यवार सुबे मदान शुरू होने के थोड़ी ही देर बाद कॉंग्रेस ने शोचल मेडिया एक्सपर बड़ा आरोप लगाते हुए लिखा कि नरेंदर मोदी अपनी वारा नसी सीट हार रहे है इसलिए आप भाजपा सरकार प्रिशासन की मदद से धानली करवा रही है रोहनिया विदान सबा में बूठ संख्या 192,93 पर कॉंग्रेस पार्टी के बटन पर टेप लगा दिया गया है जिससे वोटर को कॉंग्रेस का निशान न दिखाई दे दूसरी चर्चित शिकायत गाजीपूर लोगसबा सीट से आई है जहाँ पर सपा के अफजाल अंसारी का मुकाबला भाजपा के पारसनाथ राई से है यहाँ पर सपा की और से ट्वीट करके आरोप लगाया गया कि काजीपूर लोगसबा सीट के जखनिया विधासबा में बूठ संख्या नवासी पर भाजपा के लोगों द्वारा मतदाताओं को प्रचार सामगरी दी जा रही है हलाकि इस आरोप को लेकर थोड़ी ही देर में डियम आरिका अकहौरी का भी ट्वीट आ गया जिसमें उन्होंने एरो द्वारा स्वैम जाच करने और केवल मतदाताओं परची दिये जाने का दावा किया है राजदानी लखनों साइथ यूपी के अधिकान सिलाकों में जबरदस्त गर्मी का कहर जारी है दोपेर के समय जुलसा कर रख देने वाली हवाएं चल रही वही तापमान में सामाने से 6 डिगरी का इजाफा होने के जाने के कारण समूचा जंजीवन अस्थ बेस्थ है हाल यह है कि यूपी के कुछ रहर भारी गर्मी के लिए चरचित साओदी अरब से भी अधिक गर्म हो रहे हैं मौसम विवाग के मुताबिक यूपी के 40 से अधिक जिलों में गर्म हवाओं का कहर जारी है थोड़ी सी राहत की बात है कि मौसम विवाग ने यूपी के कुछ जिलों में एक जून से दो जून के बीच गरत चमक के साथ बारिश होने की संभावना ब्यक्त की है इन जिलों में लखिमपूर, सीतापूर, खीरी, हरदोई, कन्नौ, जुन्नाव, लखनौ, बाराबंकी, पीलीबित, साजापूर, आध कई जिले शामिल है यूपी में गर्मी सिर्फ जुलसा ही नीरी बलकि जान लेवा भी बनी हुई है यूपी के अलग अलग जिलों में गर्मी से 166 मौते होने की चर्चाएं बनी है का जा रहा है कि मद्ध यूपी में लू से 47, वाना नसी और आसपास जिलों में लू से 72 प्रियागराज में 11, कौशांबी में 9, गोरकपुर में 3, अमबेटकर नगर में 4, जासी में 6, गाजियाबाद में 4, आगरा में 3, रामपुर, लखिमपुर, खीरी तता पीली भीत में एक-एक ब्यक्त की लू लगने से मौत हो जाने की जानकारी मिल रही है यूपी में गर्मी का कहर बेकाबू होता देख, योगी सरकार हरकत में आई है खुद सीयम योगी आदित तनात ने अपने बड़े अपसरों के साथ बैठा करके कई दिशा निर्देश दिये है इस निर्देश के तायत यूपी के तीर्थ साहित शहरों में निर्सुलक पेजल बेवस्था पर काम शुरू किया गया है इस काम की जिम्मेदारी जल जीवन मिशन को सौपी गई है इसका पूरा खर्च मिशन से जुड़े NGO कंपनियों और एजनसियां उठाएंगी 30 जून को रिटायर होने वाले सरकारी कर्मचारियों के लिए बड़ी खुश खबरी है अब उन्हें एक जुलाई को मिलने वाली वेतन ब्रदी का हगदार माना जाएगा यह फैसला इलाबाद हाई कोर्ट से आया है दरसल अलग अलग वर्सों में 30 जून को सेवा निवरत होने वाले यूपी के 5 आईयस अपसर ओब नरायन सिंग, अनीता शिवास्तो, जगत राजतिरपाठी, डॉक्टर सुरेंद कुमार और नरेंज शंकर पांडे ने हाई कोर्ट में याचका दाखिल की थी न्याइमूर सरील कुमार राय ने अपने आदेश में कहा कि 30 जून को सेवा निवरत होने वाले कर्मचारी, एक जुलाई को मिलने वाली वेतन ब्रद्धी के हगदार है कर्मचारी हो के पिष्ले साल की की गई सेवाओं का पारिश्रमिक होता है इसे रोकना अविधिक है एक D.I.I.O.S के मामले में डीयम के अधिकारों पर सवाल उठ चुके है हाई कोट ने एक बार फिट डियम के अधिकारों पर सवाल उठाया है कोट ने डियम दोरा एक थाना प्रबारी के खिलाप केस दर्ज करने का आदेस दिये जाने के मामले में असाहमत ही जताई है यह आदेस हाई कोट की लखनों खंड पीट से आया है दर असल बर्रामपुर के जिलाधिकारी ने एक निजी शिकायत पर गैदास बुजूर्ग थाने के ततकाली इन प्रबारी के खिलाप एफाईयार दर्ज करने का आदेस दिया था इसे लेकर कोट में याचका दाखिल की गए थी नियाएमूर्थ अब्दुल मोहिन ने इसकी सुनवाई करते हुए एक पुराने मामले का उलेक करते हुए कहा कि दंड प्रक्रिया संगीता में कारिकारी मजिस्टेट को ऐसी कोई शक्त नहीं दी गई है जिसके तहट वह प्राइबेट सिकायत पर एफाईयार दर्ज कराने का आदेस दे सके कोट ने का है इस मामले में विचार की आऊ सेकता है लिहाजा सरकार चार सप्ता में अपना जवाबी हलफ नामा दाखिल करेंगी यूपी की योगी यादितनास सरकार ने लू से हुई मौत को भी अन्य आपदाओं की शेरी में रखते हुए चार लाक रुपए का मौफजा देने की घोशना की है बसरते इसके लिए मृतक का पीम कराना जरूरी होगा अन्य आपदाओं की तरह मौफजा देने के लिए जिले के डियम को अधिकरत किया गया है अगर किसी ब्यक्त की लू से मृत्त होती है तो उसके परज़नों को या मामला लेकपाल तहसिलदार या SDM आद के संग्यान में लाना होगा जिसके बाद राजस सुविभाग पोस्पार्टम कराकर अपनी रिपोर्ट डियम को बेज़ेगा और डियम रिपोर्ट के आधार पर संबंदित राहत राशी जारी खरेगा नियम विरुद्ध चल रहे इट भटो पर नेशनल ग्रीन ट्रिवनियल वेहत सक्त रुख अक्तियार करते हुए CBI कोर्ट में मुकदमा चलाने की तैयारी कर ली है मामला यूपी के अलिगर जिले का है यहाँ पर नियमों की अंदेखी पर चल रहे 124 इट भटो पर अब CBI कोर्ट में मुकदमा चलाने की संस्तुती की गई है इनी में से 11 इट भटो को लेकर NGT ने जिला प्रिशासन से जवाब तलब भी किया है लगनोव विश्व विद्याले के सनातक कच्छाओं में प्रिवेस लेने के इच्छुक छाथ चात्राओं के विरुद बड़ी खुश खबरी है विश्व विद्याले प्रिशासन में प्रिवेस की अंतिम तिथी को एक महिने के लिए बढ़ा दिया गया है पहले अतिती 31 मई को समाप्त हो रही थी अब 30 जून तक प्रवेश के लिए आवेदन किये जा सकेंगे इसना तक में प्रवेश के लिए सामान ने चात्रों को 800 रुपए जबकी OBC, SC, ST और दिव्यान चात्रों को 400 रुपए देना होगा यह था आज का खबर नामा अब देखते रहे आए इंडिया मुझे दीजे इजाजत नमस्कार